हाई गाईज, दोस्तों आपको Bytee Studio App में आज आपको एक दिक्कत आ रही होगी, आपका जो YouTube पर Thumbnail है वो चेंज नहीं हो रहा है, आप उसे सेव कर रहा है, तो आज मैं आपको वीडियो में बताऊंगा कि कैसे आप उसे सेव कर सकते हो, आपको कुछ नहीं बस करना है, आप कोई सिंपल सा काम करना है, तो चली चलते हैं आपने Bytee Studio App में, तो मैं आपर Bytee Studio App को Open कर लेता हूँ, तो जैसे आप इसे Open करेंगे, जिस भी वीडियो को Thumbnail आपने चेंज करना है, जैसे कि मैंने इस वीडियो को Thumbnail चेंज करना है, तो मैं इसको यहाँ पर Select कर लेता तो जो सभी Thumbnail आप लगाना चाहे हूँ, जैसे कि मैं यहाँ पर यह वाला Thumbnail लगा लेता हूँ, जैसे कि यह वाला Thumbnail मैं यहाँ पर लगा देता हूँ, तो हम इसको Select कर लेता हूँ, तो Select करने के बाद दोस्तों आप यहाँ देख सकते हैं, जो Save का Option है, वो आपर Save प बाद फिर से लिखते हैं, तो इसके बाद आपका जो Save का Option है, वो आ जाएगा और Save पर आपने क्लिक कर देना है, तो आप भी यहाँ पर देख सकते हैं, को आपका जो Thumbnail है, वो Save हो गया है, तो वह वासा आपको यह Simple सा Trick करना है, आपका जो Thumbnail है, वो Save हो जाएगा और आ Thumbnail चेंज पर सकते हैं, तो आज की वीडियो में बसकते हैं, वीडियो तेकने के लिए धन्यवाद, और ऐसी वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते हैं,